Hello everyone, welcome to my channel मैं हमेशा आपको वीडियो में बताती रहती हूँ कि किचन वेस्ट को डायरेक्ट अपने किचन गार्डन में बिना डिकम्पोज किये कैसे यूज कर सकते हैं और मैं किन किन तरीकों से यूज करती हूँ वो सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ तो इसी के रिगार्डिंग एक क्वेशन मुझे लगाता राता रहता है कि इस तरह से बिना डिकम्पोज किये डायरेक्ट किचन वेस्ट यूज करने से क्या मिट्टी में कीडे नहीं होते और अगर होते हैं तो क्या वो प्लांट्स को नुकसान नहीं पहुचाते तो मैंने सोचा आज इसी पर बात की जाए और इसी पर वीडियो बनाया जाए और मैं कोशिश करूँगी कि मैं सारे डाउट्स क्लियर कर सकूँ तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखिए जब भी मैं कहती हूँ कि आप किचन वेस्ट डाल करके कंटेनर भरिये तो मैं ये कभी नहीं कहती कि आप सिर्फ किचन का वेस्ट डाली किचन वेस्ट के साथ साथ आपको ब्राउन वेस्ट यानि गार्डन का वेस्ट मेटेरियल डालना भी ज़रूरी है इसे भी डालना kitchen waste के साथ साथ उतना ही जरूरी है, क्योंकि kitchen waste में होता है nitrogen वो green कहलाता है, और brown waste में होता है carbon, और nitrogen और carbon दोनों का होना बहुत जरूरी है, और इसके साथ साथ हमें डालनी है थोड़ी-थोड़ी मिट्टी बीच-बीच में, क्योंकि मिट्टी में microbes होते हैं, और इन तीनों चीजों का हमें combination बनाना है, उसी से decompose होने का काम होगा, तो देखिए kitchen waste और brown waste हमें ज़्यादा डालना है, और मिट्टी हमें कम डालनी है, और इस तरह करके हमें container उपर तक भर लेना है, और उपर की layer में हमें मिट्टी की 3-4 इंच मोटी layer लगानी है, और उसके बाद उसके उपर हम direct plant लगा देंगे, decompose होने का weight नहीं करेंगे, अब तो देखिए मिट्टी की layer के नीचे जब composting का काम start होगा, तो कीड़े तो होते ही होंगे, वैसे मैंने मिट्टी हटा करके कभी check नहीं किया है, लेकिन अगर होते भी होंगे, तो देखिए पौधों को कोई नुकसान नहीं होता है, ये मैं इसलिए कह रही हूँ, क्योंकि मैं कई सालों से ये काम कर रही हूँ, और मेरे पौधों को कभी कोई नुकसान नहीं हुआ है, इसलिए मैं आपको ये बात शेयर करती रहती हूँ, क्योंकि मैं confirm हूँ कि इससे कोई नुकसान नहीं होता है, सामने आप देखिए ये बाल्टी देख रहे हैं, और इसे मैंने कैसे भरा था, ये मैंने वीडियो में बताया है, आपको उपर मैं आई बटन पर लिंक दे रही हूँ, और आप चेक कर सकते हैं, और देखे मैंने इसमें मिर्ची के प्लांट्स लगाए हैं, और मैं आपको अपडेट्स इस मिर्ची के पौधे की देती रहूंगी, कि ये किस तरह से ग्रो करेंगे, और इस तरफ जो ये ड्रम देख रहे हैं, जिसमें ये कद्दू की बेल लगी हुई है, इसे भी मैंने ऐसे ही भरा था, पूरा उपर तक मैंने इसे किचन वेस्ट से और ब्राउन वेस्ट से भर लिया था, और उसके बाद उपर मैंने मिट्टी की लेयर लगाई थी, और ये कद्दू की बेल लगाई है, और देख लीजे, इसमें कद्दू एक लगा हुआ है, बहुत हेल्दी बेल थी ये, और इसमें से एक कद्दू मैं हाविस्ट भी कर चुकी हूँ, और मेरे जादतर कंटेनर्स को मैं इसी तरह से तयार करती हूँ, और जो मेरे पुराने कंटेनर्स होते हैं, जिसमें अल्रेडी मिट्टी भरी हुई है, उसमें एक फसल होने के बाद, मैं पौधे निकाल करके, उपर की थोड़ी से मिट्टी निकाल करके, नीचे की तरफ में किचन वेस्ट और ब्राउन वेस्ट की एक लेयर डाल करके, और उपर से फिर से मिट्टी भिछा करके पौधे लगाती हूँ, और ये सवाल पहले मेरे मन में भी आता था कि, इस तरह करने से कीड़े हो जाएंगे और ये पौधे को नुकसान पहुचाएंगे, लेकिन मैंने कई बार ट्राई किया है, और जब मैंने देखा कि किसी तरह से कोई नुकसान नहीं पहुचता है, और बहुत अच्छे प्लांट्स ग्रो होते हैं, उसके बाद ही मैंने ये आपके साथ शेयर किया है, और ये ट्राई करने की हिम्मत मेरी इसलिए हुई, क्योंकि मैंने कई घरों में देखा है, घर के पीछे की तरफ खुली कच्ची जगे होती है, और वहीं वो लोग कपड़े धोते रहते हैं, उसका पानी जाता रहता है, बरतंद होते हैं, उसका पानी जाता रहता है, और वहीं पर किचन से निकला हुआ सारा कूड़ा कच्रा वो लोग फैकते रहते हैं, एक तरह से कूड़े कच्रे का धेरी खटा होता रहता है, जहां पर गंदा पानी भी जाता रहता है और वहां पर इतने अच्छे पौधे ग्रोव होते हैं जो किचन से निकला हुआ वेस्ट है उसमें से जो पके हुए बीज होते हैं उससे अपने आप प्लांट्स निकलाते हैं या फिर कई बार वो लोग तोरई के लौकी के बीज वह बहुत अच्छी फ्रूटिंग होती है तो आप बताएए क्या उस कच्छे के धेर पर कीड़े नहीं होते होंगे जबकि हम जो किचन वेस्ट डाल रहे हैं जबकि हमें पता है कि हमें उसे गंबलों में डालना है तो हम बड़ा साफ सुत्रा सा सबजियों का छिलका ले जाकर के फलों का छिलका ले जाकर के डालते हैं उसमें कुछ भी जूठा नहीं होता है तो जो वो कच्रे का धेर है उससे तो बहुत जादा सफाई रहती है तो मुझे लगा कि जब यहां पर इतने अच्छे प्लांट्स ग्रो हो रहे हैं तो हमारे कंटेनर्स में क्यों नहीं हो सक जबकि वहां पर वो लोग कोई एक्स्ट्रा खाद नहीं दे रहे हैं हाँ यह अंतर जरूर है कि वो पौधे जमीन पर लगे हुए हैं और हमारे कंटेनर्स में हैं तो लिमिटेड स्पेस है तो हमें अलग से खाद भी देनी पड़ती है एक्स्ट्रा केयर भी करनी पड़ती है लेकिन हाँ कीडे होंगे और उससे पौधे खराब होंगे यह मेरा डर कम हुआ और मैंने ट्राइ करके देखा और मुझे बहुत अच्छे रिजर्ट्स मिले और अब तो मुझे लगता है जैसे इसके बिना आप मेरी गार्डनिंग पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि अब धि मिला करके कंटेनर तैयार कर लेती हूं हां मैं बाद में खाद डालती हूं पूरे प्लांट के लाइफ सैकल में मैं दो या तीन बार बस में गोबर की खाद डालती हूं और बाकी मैं लिक्विड फर्टिलाइजर ही जादा देती हूं इसलिए गोबर के कंडों से मैं जादा करके containers में ही मिला देती हूं तो इस तरह से काफी सारी खाद मेरी मिट्टे में हो चुकी है तो इसलिए मैं अब बहुत जादा नहीं मिलाती हूं मैं kitchen waste जादा मिलाती हूं और kitchen waste से कई तरह के micro और macro nutrients भी पौधों को मिल जाते हैं जो शायद सिर्फ गोबर खाद से नहीं मिल पाते क्योंकि मेरी गार्डिंग सिर्फ गोबर की खाद kitchen waste और सरसों की खली पर निर्भर है और मुझे किसी भी तरह की पौधों में कमी नजर नहीं आती है फ्रूटिंग आप देखते ही है हावेस्टिंग इसके अलावा मैंने कभी कोई और फर्टिलाइजर मार्केट से ले करके पौधों के लिए यूज नहीं किया है तो आप भी बिना डरे अपने गार्डन में kitchen का वेस्ट डारेक्ट यूज कर सकते हैं बस आपको ये ध्यान रखना है कि kitchen waste के साथ साथ आप brown waste भी डालिए थोड़ी मिट्टी भी डालिए इन तीनों का combination बनाने के बाद आप उपर से मिट्टी की layer से इसे ढख दीजिए मिट्टी की layer में आप गोबर की खाद भी मिला सकते हैं और उसके बाद आप पौधे लगाईए तो आपके पौधे बहुत अच्छे ग्रो होंगे मैं अब खाद नहीं मिलाती हूँ क्योंकि मेरे मिट्टी में खाद मिली हुई है और अगर आपके मिट्टी नहीं है तो आप उसमें गोबर की खाद भी थोड़ी सी जरूर मिला लीजिए टॉप लेयर में और इसके बाद भी अगर आपको डर है तो आप मेरी बाद भी मत मानिये आप पहले एक दो कंटेनर्स में ट्राई कीजिए एक दो बार आप ट्राई करेंगे तो आपको खुद बखुद पता चल जाएगा कि ये कैसे काम करता है और आप खुद सीख जरा भी हेलफुल लगती है तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू